Hello friends, welcome to FSC। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि UP PCS-J और UP APO 2024 की लेटेस्ट सिचुएशन क्या है। और अगर आपको UP Judiciary और APO की लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, Feat Study Circle Judiciary। कल आपने देखा होगा कि एक आरटीआई बहुत वायरल हुई है जिसमें UP APO और UP PCS-J दोनों की इन्फॉर्मेशन है कि दोनों के अध्याचन रिक्विजिशन आयोग तक पहुंच गए हैं। इसके अलावा भी हमारे एक नोन स्टूडेंट हैं जिन्होंने एक और आरटीआई की है ताकि हम इस सिचुएशन को और अच्छे से असर्टेन कर सकें। बट एनी how देखिए ये चीज़ क्लियर है कि 2024 में ये दोनों वैकेंसीज आएंगी, UP PCS-J और UP APO दोनों। एक्चुअली ये वैकेंसी जो है UP PCS-J की, इसको जनवरी में ही आना था, लेकिन कुछ ऐसे अनफॉर्सीन सर्कमस्टांसेस हो गए जिसकी वजह से ये डिले हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल क्या हुआ, लेटरल रिजर्वेशन का जो इशू था जो कि पीएच कैटेगरी को लेकर के था, पेपर लीक वाली जो इशू हो गया जिसमें UP PCS-J, R O R O और उनकी जो एग्जाम डेट शिफ्ट कर दी गई, फिर टू इयर्स एक्सपीरियंस को लेके एक इशू अराइज हो गया और फाइनली इलेक्शंस आ गए जिसकी वजह जिसकी वजह से ऑल टुगेदर इस वैकेंसी को पोस्टपोन करना पड़ गया। नहीं तो इस वैकेंसी की जो एक्चुअल प्लानिंग थी वो ये थी कि बाय दिसंबर एंड या जनवरी ये वैकेंसी आएगी और बाय अर्ली मार्च इसका प्रीलिम्स होना था और मेंस जो था इलेक्शन के बाद होना था, but due to these unforeseen circumstances ये पोस्टपोन हो गई। यही सेम सिचुएशन अभी UP APO की भी है। दोनों वैकेंसीज जो हैं वो क्लियर हैं। अब ये आयोग के ऊपर है कि किस वैकेंसी को वो पहले निकालेगा, बट जहां तक के सर्कमस्टांसेस समझ में आ रहे हैं इसके अकॉर्डिंग ये लग रहा है कि UP PCS-J की वैकेंसी जो है वो APO से पहले आएगी। ऐसा नहीं होगा कि UP APO अगले साल आएगा, UP APO भी दो चार महीने के गैप पे इसी साल आपको प्रीलिम्स देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कि प्रेजेंट सिचुएशन है क्या UP PCS-J की। देखिए UP PCS-J को लेकर के जो प्रेजेंट सीट्स की बात हो रही है वो लगभग 218 है, लेकिन एक स्पेकुलेशन है कि इसमें लगभग 3 से 40 सीट और ऐड हो सकती है। दूसरी चीज़ कि क्या ये तीन जो नए लॉज हैं वो इस बार आएंगे कि नहीं आएंगे। देखिए अगर आप सर्कमस्टांसेस के हिसाब से जाएंगे, चाहे वो आप यूपी हाई Judiciary देख लीजिए या केरल देख लीजिए, तो वहाँ ओल्ड और न्यू दोनों को सिलेबस में मेंशन किया गया है। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस ओल्ड से ही आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस जो हैं कंपैरेटिव क्वेश्चंस बन सकते हैं जो नए वाले लॉज इंट्रोड्यूस किए गए हैं। अब मान लीजिए उन्होंने सिर्फ चार ही क्वेश्चन बनाए कंपैरेटिव क्वेश्चंस प्रीलिम्स में, लेकिन उनको तो सिलेबस में मेंशन करना पड़ेगा, तो इसलिए ओल्ड और न्यू दोनों सिलेबस में मेंशन होंगे। हाई प्रोबेबिलिटी है कि जो ओल्ड लॉज है उनसे ज़्यादा क्वेश्चन बनेंगे और टेन ट्वेंटी परसेंट जो क्वेश्चन है वो नए वाले से कंपैरेटिव क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब बात आती है टू इयर्स एक्सपीरियंस वाली। एट प्रेजेंट जो सिचुएशन है उसके हिसाब से चांसेस निल हैं। अब कुछ एक्सेप्शनल हो जाए कि कोई ऐसी आर्बिट्रेरी डिसीजन मेकिंग हो जाए जिससे वो इम्पोज कर दें, नहीं तो प्रेजेंट सिचुएशन इस अटेम्प्ट में दो ईयर प्रैक्टिस पॉसिबल नहीं है।
अब बात कर लेते हैं कि UP PCS J 2024 की प्रीलिम्स डेट कब पड़ सकती है टेंटेटिवली। तो देखिए, टेंटेटिवली जो इसकी डेट पड़ सकती है वो अगस्त एंड या सितंबर में पड़ सकती है, क्योंकि जुलाई में आयोग की जो प्लानिंग है वो ये दिख रही है कि वो UP PCS J और उसी के अराउंड आर ओ आर ओ का प्रीलिम्स कंडक्ट कराना चाहेगा, जो कि उसने अभी पोस्टपोन कर दिया है। जुलाई में इन दोनों एग्जामिनेशंस को कंडक्ट कराने के बाद ही UP PCS J को समवॉट अगस्त एंड या सितंबर में प्लेस मिलेगी प्रीलिम्स को। अब दूसरी बात आती है कि अभी इस समय प्रेजेंट स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। मतलब आज अप्रैल का फर्स्ट वीक है और अगर अगस्त में आपका प्रीलिम्स पड़ता है तो आज की तारीख में हमें किस तरह से अपने आप को ग्रूम करना चाहिए UP PCS J 2024 के प्रीलिम्स के लिए। देखिए, सबसे पहले आ, मैं पर्सनली ऐसे बहुत स्टूडेंट्स को जानता हूँ जो हरियाणा या झारखंड का मेंस लिखने जा रहे हैं, ठीक है। उनसे मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि आप अपना मेंस दीजिए, लेकिन आप एकदम लास्ट मोमेंट के लिए प्रीलिम्स को मत छोड़िएगा, क्योंकि यूपी का प्रीलिम्स काफ़ी कॉम्पिटिटिव होने वाला है, क्योंकि it is a very prize state. तो आप मेंस की तैयारी करिए, लेकिन थोड़ा बहुत ना प्रीलिम्स भी देखते रहिए। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स टोटली फोकस्ड हैं UP PCS J पे, उनको क्या करना चाहिए एट प्रेजेंट? देखिए, उनको एट प्रेजेंट अब प्रीलिम्स और मेंस को सेवेंटी टू थर्टी के रेशियो में डिवाइड कर देना चाहिए। मतलब सेवेंटी परसेंट आप प्रीलिम्स की तैयारी करेंगे, थर्टी परसेंट आप मेंस की करेंगे। एट मैक्स मेंस की जो परसेंटेज है वो आप फोर्टी कर सकते हैं। अब ये थर्टी या फोर्टी परसेंट मेंस क्यों होना चाहिए? बिकॉज मेंस की डेट जो है ना वो प्रायर नोटिस नहीं दी जाती है या बहुत ही आर्बिट्रेरली फिक्स की जाती है उसकी डेट। कभी वो तीन महीने दे देंगे और कभी तीस दिन भी नहीं देते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर जब आपको पता है कि अभी चार पाँच महीने हैं या एवरेज चार महीने भी हैं, तो अभी आप एक परसेंटेज ऑफ मेन सिलेबस को अभी ख़त्म कर दीजिए प्रीलिम्स के साथ, और लगभग जब दो महीने बचे हो तब आप फुल फ्लेज्ड प्रीलिम्स की तैयारी करिए। लेकिन अभी आने वाले एक दो महीने में आप थोड़ा मेंस को भी इंपॉर्टेंस दीजिए, और जैसे जैसे प्रीलिम्स नज़दीक आएगा वैसे वैसे परसेंटेज ऑफ प्रीलिम्स प्रिपरेशन बढ़ता जाएगा और मेंस घटता जाएगा। और बाय द टाइम सिर्फ दो महीने जब बचेंगे तब उस समय सिर्फ आप प्रीलिम्स करिए, उस समय मेंस मत करिए। और एट प्रेजेंट मेंस में भी वो चीज़ें करिए जो आपको लगता है कि आपके वीक स्पॉट्स हैं। इसके अलावा एक चीज़ ये है कि आपको प्रीलिम्स को बहुत सीरियसली लेना पड़ेगा, क्योंकि यूपी बहुत ही कॉम्पिटिटिव और प्राइस स्टेट है। और अगर आपको दिक्कत हो रही है प्रीलिम्स को लेकर के, तो आप रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया था हाउ टू क्रैक प्रीलिम्स, आप उस वीडियो को देख सकते हैं अगर आपका कोई भी इशू हो। तो आई होप आपको ये वीडियो थोड़ा बहुत काम का लगा होगा। Thank you, it was a pleasure talking to you.